बिग बॉस OTT से सुरू हुई समिता सिट्टी और राकेश बापट की लब स्टोरी को लेकर फैंस बहुत ही जादा एक्साइटर थे दोनों की केमेस्ट्री, समझदारी और बॉंडिंग फैंस को काफी पसंद आई और उन्होंने दोनों को जोड कर एक नाम दे दिया, सारा लव लेकिन अब समिता सिट्टी और राकेश बापट के फैंस का दिल तूट गया है कथित तोर पर ये जोडी अलग हो गई है, ये दोनों ही टेलेविजन इंडस्ट्री के सबसे पसंदीदा जोडियों में से एक बन गए थे फिल्फेर की रिपोर्ट के मताबिक समिता और राकेश ने आपसी सहमती और सवहाद पूड तरीके से अपने रास्ते अलग कर लिये हैं दोनों एक दूसरे का बहुत सम्मान करते हैं और वे दोस्त बने रहेंगे हाला कि अभी तक ना तो समिता सेती और ना ही राकेश की तरब से इसकी कोई आधिकारी पुस्टिक की गई है तो वहीं उनके ब्रेकश की खबरें सामने आने के बाद सोचल मीडिया पर हैस्टेक सारा ट्रेंट करने लगा और फैंस ने कहा कि वो राकेश और समिता के प्यार पर कभी सावाल नहीं उठा सकते एक सोचल मेडिया यूजर ने लिखा मुझे उमीद है कि ब्रेकप की एक खबरें फेक हैं और ये हमेशा साथ रहेंगे बगवान उन्हें असिरवात दे तो वही एक तीसरे यूजर ने लिखा तो वही दूसरी तरफ समिता सेट्टी के साथ प्रेकप की अफ़ोहों के बीच राकेश वापट ने सनिता की वहन सिलपा सेट्टी को उनके जनम दिन पर प्यार भरे पोस्ट के साथ सुपकाम नाए दी राकेश ने अपनी इस्टाग्राम पर एक पुरानी तस्वीर सेर की जिसमें उन्हें सिलपा की तस्वीर को कैनवास पर चित्रित करते देखा जा सकता है इसके साथ ही राकेश वापट ने सिलपा सेट्टी को सुपकाम नाए देती हुए एक प्यारा सा पोस्ट लिखा वैसे इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट के माधिम से जरूर बताएं लेकिन अगर आपने चैनल सब्स्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए साथी बेल आइकोन ट्रेस करना बिल्कुल ना भोलें जिसे आपको इंटर्टेन्मेंट से बरपूर इस तरह की वीडियोस लगाता मिलती रही